यूट्यूब की इस चैनल में हम सभी अभ्यारतियों का स्वागत करते हैं सात्वे चन्ड शिक्षक अभ्यारतियों का नौटिफिकेशन फरवरी महा के अंतिम सप्ता में चितरंजन गगन आरजेटी प्रवक्ता का इंटर्व्यू खुलकर बोले फरवरी का अंतिम सप्ता होगा न्युक्ति का सप्ता पटना एजुकेशनल रिपोर्टर आरजेटी के प्रवक्ता चितरंजन गगन का इंटर्व्यू लिया गया तो उन्होंने शिक्षक बहाली पर खुलकर बात की नौटिफिकेशन जारी होने के पूरे आसार हैं शिक्षक अभ्यारतियों को अब धैरे बना कर रखना चाहिए नियमावली बनकर तैयार है शिक्षक मंतरी के सिगनेचर हो गए है थोड़ा संसोधन कारे बाकी है जैसे ही संसोधन पूरा हो जाता है नियमावली को कैबिनेट स मंजूरी दे दी जाएगी शिक्षा विभाग लगातार विध्यालों शिक्षकों केरिक्त पदों का ब्योरा ले रहा है अब जल से जल भाली की प्रकिरिया सुरू होगी तो दोस्तो आज जो है चितनजन गगन का यहाँ पर इंटरव्यू लिया गया है खुलकर उन्होंने सात्वेचरण पर वारता की है क्या कुछ उन्होंने सात्वेचरण पर कहा है आप सुन सकते हैं मीडिया रिपोर्टर के साथ उन्हों ने वारता की और पूरी बातें रखी हैं साथवेचनल पर खुल कर बोले हैं कि सिच्चय विभा के मंतरी गंड क्या कुछ कर रहे हैं और आगे कि क्या प्रक्रिया होगी क्या सिच्चय विभा के भीतर हो रहा है ये फरवरी का जो अंतिम सप्ता होगा नियुकती का बड़ा सप्ता होगा तो इस बार उन्होंने इस पस्ट रूप से बात कही है कि नोटिफिकेशन हर हाल में फरवरी के अंतिम सप्ता में जारी कर दिया जाएगा तो सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं आर जेडी के प्रवक्ता तो चलिए आपको लाइव इनकी वारता हम सुनाते हैं दोस्तों इस पर सच बताईएगा नोटिफिकेशन का बार वाज उठाते हैं लेकिन एक नमर के जूटे परवक्ता है ये नमस्कार बिहारी प्रतिभा निउज में आपका स्वागत है अभी हम मौझूद है आर जेडी कर्याले में हमारे साथ चित्ररंजन गगंजी है और जिस तरीके से सिक्षा कभ्यर्थी तिन दिवसी धर्णा परदर्शन किये थे और सिक्षा मंत्री के बातों पर कही न कहीं भरोसा नहीं हो रहा है ते जैस भी यादो भी अस्वासन दिये थे इस पर उनका क्या कहना है और सिक्षा कभ्यर्थी जो लगतार धर्णा परद तो पर भिष्वास नहीं करने का पूश सवाल ही नहीं है. अब शिक्षा मंतरी के अलावा तो जो हमके ओपर मुख्य मंतरी थे सी एम और सीम है. शिक्षा मंतरी जब खुद पूछ कर चुके हैं, बोल चुके हैं, इसलिए उस पर भरफसा करना ही पड़ेगा. विष्वास क्यों नहीं रहा के आप दूकार आपपना विष्वास खुचू का पाराम। कर दिया गया और फिर जो है तो तीसरा दिन देखे थे कि आप एस्टेट अवे अर्थी लोटपोट के अर्धनग नहों के पड़दर्शन की ये थेक दम देखिए हम तो करेंगे कि उनलों को अब जब मान्मिय सिक्षा मंत्री का प्यान आ चुका है, ट्विट आ चुका है, सरकार गंभीर है, अब सवाल है कि जो प्रकिरिया है, प्रकिरिया का तो पालन करना ही परेगा और जो जितनी समस्यां उसमें आई हैं छठे चरण में, उन स किया है, जोठा मंत्री है, यह अब अर्थी जो पूर रहे हैं, एक बाद तो सिक्षक बनने वाले हैं, राष्ट निर्मा आता है, उनको अपने थुरा गरिमा का ख्यार रखना चाहिए, और सब्दों का चयन, भासा का चयन, समझदारी के साथ करना चाहिए, आपको भी सिक् कि इस बार आएगा, उस बार आएगा, आता कभी न, इसलिए आपको एकदम छूठा पूरते हैं, देख लिजे, उसमें इतना लूफ हो रहा है, चटा चरनी में, और जो नियोजिल सिक्षक है, उनके सामने इतनी समस्याएं हैं, उन सारों का समाधान इसमें खोया जा रहा ह इस जंग से कहीं से कमी नहीं रह जाए, जो बात में परसानी हो, बात में कोई इसको लेकर कोट में चैलेंजि करेंगा, इस बार सच बताईएगा, नोटिफिकेशन का बार, विल्कुल सच बता रहे हैं, तो अब सवाल है कि आप, एक सोब आएगा, सरकाब आएगा, आएग जो इस बार भी जूठा साभी थोंगे, आप भी जूठा साभी थोंगे, सारे आपके नेता मंत्री जूठा साभी थोंगे? अब किसी के जूठा कहतने से ऐसा नहीं नहीं कि बच्चों का भविस बरबाद कर दिया जाएगा, और लटका निवक्ति पर क्या को लटका कर रखा जाएगा, और छठा चरन नहीं देखे, आभी तो खतम नहीं हुआ, देखना चाहिए न, कि बढ़ एक पक्षी होकर सुठ जो दो सार नेता मंत्री पर डिपेंड करता न, छठा चरन ख़ड़ भगई न, कहीं अभियर्तियों का तो उम्रे फटम हो रा है, जो बहुत नहीं हो गया, उनलों का देखते हैं कि सचिबाले में गये, और जो उसे पता लगा है, तब जो शिक्चा मंत्री को पता लगा है, जो दोस्तों, ये थी मेडिया की लाइब वारता, चितरंजन गगन के साथ, जो की आपने सुना दोस्तों, इस पश्ट रूप से पूरी की पूरी वारता इनोंने की, और बताया की क्या कुछ राय है, चितरंजन गगन की, तो आपने सुना इसे, देखते हैं क्या कुछ होता है, फिराल तो इनोंने भी फरवरी मा का अंतिम सब्ता बता ही दिया है, दोस्तों इस वीडियो में इतना है, कमेंट बॉक्स पे अपनी राय जरूर दें, वीडियो क